मार्केट के जैसा दही बड़ा बनाएँगे आज घर पे। बड़ा इतना सॉफ्ट कि इसके अंदर दही एकदम अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और खाने में बहुत अच्छा लगे। तो hello everyone, welcome to Love kitchen. तो चलिए आज देख लेते हैं कैसे बनाया है दही बड़ा। बिल्कुल perfect मेज़रमेंट से ये रेसिपी रहेंगे, आपको बनाने में बहुत आसानी होंगे। यहाँ पे हमें लेना होगा उड़द के दाल बिना छिलके वाली, जिससे कि हम लोग इडली या फिर डोसा बनाते हैं। उड़द के दाल यहाँ पे मैंने साढ़े तीन सौ ग्राम लिया है और पूरे रात के लिए पानी में धुल के अच्छे से भिगो के छोड़ दिया था। अगर टाइम है तो पूरा रात के लिए छोड़िए या फिर चार से पाँच घंटा भी भिगो के आप बना सकते हो दही बड़ा। तो अच्छे से भीग के एकदम दाल सॉफ्ट हो चुके हैं। इस तरीके से जैसे ही नखून से दबाएंगे एकदम अच्छे से टूट जाएंगे। तो चलिए इस पानी को चेंज कर लेंगे। सबसे पहले ये दाल को हमें पेस्ट बना लेना है। दही बड़ा बनाने में सबसे इम्पॉर्टेंट काम है इसका बड़ा बनाना। तो इसका पेस्ट कैसे कर लेना है तो देखिए, पहले मिक्सर जार में हमने दाल को हल्का सा पेस्ट कर लिया है, उसमें बिल्कुल ज़रा सा पानी डाला है। छः से सात बड़े चम्मच जितना पानी डालेंगे। पहली बार में ही पानी डालेंगे तो दोबारा इसमें और पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर ये बैटर थोड़ा सा भी पतला हो जाएगा ये बड़ा अच्छे से बनेगा नहीं। तो देखिए सारे दाल को मैंने पीस लिया है। अब इस दाल की थिकनेस आपको दिख रहे हैं, इतना गाढ़ा टेक्सचर में रखना है। स्पून से जैसे ही मैं गिरा रही हूँ आप देख रहे हो, जल्दी से स्पून से गिरेंगे नहीं और ये काफ़ी हद तक क्रीमी टेक्सचर आ चुके हैं। तो एक बर्तन में मिक्सर जार से सारा पीसी हुई दाल मैंने निकाल लिया है। इस दाल को हमें अच्छे से फेंट लेना होगा। इसके लिए बड़े कोई बर्तन ही लीजिए। तो मैंने एक प्लेट में लिया है। अब इस दाल को जब हम अच्छे से फेंट लेंगे ना, कोई एक डायरेक्शन में ही घुमाना है, यानी कि आप अगर सीधे हाथ घुमा रहे हो तो सीधे हाथ ही घुमा लीजिए, यानी कि क्लॉक बाई घुमाएंगे तो क्लॉक बाई ही घुमाते रहिए, एंटी क्लॉक बाई अगर आप घुमा रहे हो तो एंटी क्लॉक बाई ही घुमाते रहिए। अब देख सकते हो मैं एक ही तरफ हाथ को चलाते हुए अच्छे से फेंट लूँगी। पाँच से सात मिनट जितना टाइम लग जाएंगे। जैसे जैसे ये फेंटते हुए समय बीतेंगे आपको अपने हाथों में ही एहसास होंगे कि ये काफ़ी हद तक फूले फूले से तैयार हो रहे हैं और एकदम मक्खन जैसे सॉफ्ट है। दाल को जब पीस लिया था तब का टेक्सचर और अभी इस टाइम फेंट लेने के बाद टेक्सचर में कितना डिफरेंस है वो आपको आइडिया हो रहे होंगे। अब अच्छे से फेंट लेना हुआ है या नहीं चेक करने के लिए एक बर्तन में हमने थोड़ा सा पानी ले लिया है। पानी के अंदर इस तरीके से एक छोटे से बॉल बना के डालेंगे अगर वो ऊपर इस तरीके से तैर रहे हैं, इसका मतलब फेंटना अच्छे से हो चुके हैं। आप कितना भी उंगली से भी ठेलेंगे ना तो वो नीचे डूबेंगे नहीं। फिर से एक चेक करके दिखाते हैं। एक छोटा सा टुकड़ा इस तरीके से डालिए। ऊपर अगर तैर के आ रहे हैं मतलब ये तेल में भी तैर के ऊपर आएंगे और ये अंदर से बहुत ही स्पॉन्जी बन के तैयार होंगे। अब आधा चम्मच साबुत जीरा डाला, आधा चम्मच डाल दिया है सौंफ। दही वड़ा में ये जीरा और सौंफ के टेस्ट बहुत अच्छे लगते हैं, तो आधा आधा चम्मच मैंने डाल दिया है। अब डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। जब फेंटना अच्छे से कंप्लीट हो जाए, लास्ट में ही ये काम हमें कर लेना है। नमक पहले से ऐड करके ज़्यादा फेंटना नहीं है। इस तरीके से अब एक से डेढ़ मिनट जितना और फेंट लिया है, फेंटना हमारे बिल्कुल कंप्लीट हो चुके हैं। तो चलिए अब इसे फ्राई कर लेंगे। एक कढ़ाई बिठा दिया है गैस पे। अब डालेंगे रिफाइंड ऑयल। ऑयल को कितना गर्म करना है ये भी बहुत बड़ा टिप्स है। ऑयल को हमें हल्का सा गर्म कर लेना है। इस तरीके से आप देख सकते हो, बहुत ज़्यादा हाई हीट नहीं करना है। हाथ को पानी से भिगो लेना है। अब इस तरीके से बड़ा बनाएंगे तो मैंने मीडियम साइज रखा है, तो इस तरीके से हाथ क्योंकि भीगे हैं तो हाथ में चिपकेंगे नहीं और इस तरीके से हम एक गोला सा शेप दे पाएंगे। तो ये देखिए शेप इस तरीके से तैयार हो चुके हैं। तेल में एक बड़ा को डाला। आप देख सकते हो कितने धीमे आंच पे तेल हमने रखा है कि उस तेल में डालने के बाद बिल्कुल भी फ्राई होने के लिए यानी कि बबल्स आना शुरू भी नहीं हुए हैं। इतना कम टेम्परेचर में हमें बड़ा को फ्राई करना है। तो ये देखिए एक एक करके हम डालेंगे बड़ा को और जो भी बड़ा एक बार बना लेंगे दोबारा फिर से हाथ को भिगो लेंगे, जिससे कि शेप अच्छा आ सके और हाथ में चिपके नहीं। अगर हाथ में पानी से भिगोएंगे नहीं ना तो ये जो दाल के जो पेस्ट है वो हमारे हाथों में ही चिपक जाएंगे और शेप अच्छे से आ नहीं पाएंगे। तो इसी तरीके से मैंने डाल दिया है तेल में। अब जैसे ही नीचे से हल्का सा फ्राई होंगे ऊपर तैरने लगेंगे। एक मिनट जितना हुआ है। अब एक स्पून से बिल्कुल हल्के हाथों से इस तरीके से पलट देना है। बड़ा को फ्राई करने में पूरा टाइम ही मैंने बिल्कुल स्लो फ्लेम में रखा है। इसे हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करना है और तो और मीडियम फ्लेम में भी फ्राई नहीं करना है। फ्लेम अगर थोड़ा सा भी हाई होते हैं तो अंदर से वो स्पॉन्जी फ्लाफी बन के नहीं तैयार होंगे और ऊपर से डार्क रेड कलर आना शुरू हो जाएंगे, जैसे कि पकोड़े में होते हैं। तो हमें बिल्कुल हल्के कलर में रखना है, क्योंकि दही वड़ा में बड़ा जितना सफ़ेद होता है उतना ही अच्छा लगता है देखने में। बिल्कुल फूले फूले से हो गए हैं और तेल में इस तरीके से तैर रहे हैं। दोनों साइड ही अच्छे से फ्राई कर लिया है। इतना ही हमें कलर आने जितना फ्राई कर लेना है।
अब एक छन्नी में से निकाल लेंगे एक प्लेट में। दूसरा बैच भी फ्राई करेंगे। हाथ में पानी से भिगो लिया है, इस तरीके से एक एक बड़ा को डाल दिया है। तो दोनों तरफ फ्राई होने के बाद मैंने निकाल लिया है। मैं दिखाती हूँ आपको तोड़ के। ये देखिए कितना ज़्यादा सॉफ्ट है, अंदर बहुत ही स्पॉन्जी है और बिल्कुल केक के जैसा टेक्सचर अंदर से आए हैं। एकदम सॉफ्ट और फ्लफी हमारे बड़ा बन के तैयार हो चुके हैं। बड़ा अगर ठंडा हो जाए उसके बाद अगर एयर टाइट कंटेनर में अगर बंद करके आप डीप फ्रीज में रखोगे तो एक से डेढ़ महीना आप आराम से खा सकते हो। बड़ा को भिगाने के लिए एक बर्तन में मैंने दो गिलास पानी डाला, स्वादानुसार नमक डालेंगे। मैंने आधा चम्मच जितना नमक डाला, दो चम्मच डाल दिया है चीनी और दोनों को अच्छे से मिक्स्ड करेंगे। इस पानी में थोड़ा सा कुछ हम और डालेंगे जिससे ना बड़ा के अंदर तक बहुत टेस्ट जा सके। तो चलिए इसके लिए एक तड़का बनाएंगे। इस पानी को आराम से छोड़ देते हैं। एक तड़का पैन मैंने गैस पे बिठाया, एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला, उसमें आधा चम्मच डाल दिया है काली सरसों और जीरा। सबसे पहले तो ये डालेंगे और तुरंत हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे जिससे तड़का जले नहीं। अब इसमें एक चम्मच हमने डाल दिया है बारीक कटी हुई अदरक और एक चुटकी भर डालेंगे मेथी के दाने। बिल्कुल फ्लेम को ऑफ करके ही डालें, नहीं तो ये मेथी के दाने भी जल जाएंगे। अब लास्ट में हम डालेंगे इसमें करी पत्ता, धनिया पत्ती भी डाल सकते हो। करी पत्ता डालने से ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं। मिला दिया है अच्छे से, ये करी पत्ता भी क्रिस्पी हो चुके हैं। तड़का हमारे है बिल्कुल रेडी। तो चलिए जो हमने पानी तैयार करके रखा था उस पानी के अंदर डालेंगे गर्मा गर्म ये तड़का। ये तड़का डालने के बाद अच्छे से मिला देंगे जिससे कि पूरे पानी में इस तड़के का स्वाद आ जाए। अब इस तरीके से बड़ा को डालेंगे और पानी के अंदर छोड़ देंगे आधा घंटा के लिए। 25 से 30 मिनट लग जाएंगे अच्छे से ये बड़ा सॉफ्ट होने के लिए। अगर टाइम बहुत कम है उस टाइम आप हल्के गुनगुने पानी में इस तरीके से डुबो सकते हो जिससे कि 15 से 20 मिनट के अंदर ही पानी एब्जॉर्ब हो जाएंगे। तो इस तरीके से डुबो के हम एक ढक्कन से अच्छे से ढक के छोड़ देंगे। चटनी के लिए स्पेशल मसाला बनाएंगे। एक चम्मच धनिया, एक चम्मच जीरा डाला, दो सूखी हुई लाल मिर्च और थोड़ा सा चुटकी भर हमने नमक डाल दिया है।
अब इस तरीके से मीडियम फ्लेम में रखते हुए हमें रोस्ट कर लेना है। अब जैसे ही हल्का सा रोस्ट हो जाए उस टाइम हम डालेंगे एक चम्मच सौंफ। अब मसाला अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, ये मसाला हल्का हल्का सा फूटना शुरू हो चुके हैं और बिल्कुल धीमे धीमे से खुशबू आ रहे हैं। बहुत ज़्यादा हमें डार्क कलर नहीं लाना है, नहीं तो वो कड़वा स्वाद करेंगे। तो चलिए एक प्लेट में निकाल लेंगे और जैसे ही हल्का सा नॉर्मल टेम्परेचर में आएंगे उसके बाद अच्छा सा फाइन पाउडर बना लेंगे। उसी पैन के अंदर मैंने ले लिया है छः बड़े चम्मच चीनी। इस चीनी को मेल्ट करते हुए हमें थोड़ा सा कैरेमल कर लेना है, जिससे कि बिल्कुल बाज़ार के जैसे वो कलर आ सके। तो ये देखिए, इस चीनी को हमें तब तक चला लेना है जब तक ये बिल्कुल मेल्ट होके इस तरीके से कलर ना आ जाए। अब जैसे ही चीनी अच्छे से कैरेमलाइज हो चुके हैं, इसमें हम डालेंगे पानी। तो एक बड़े कप हम जितना मैंने पानी डाल दिया है। पानी डालने के बाद फिर से एक बार मिला देंगे। चुटकी भर हमने डाला रेगुलर नमक, काली नमक डाल दिया है चुटकी भर। अब इसमें हम इमली डालेंगे। 50 ग्राम जितना इमली मैंने ये थोड़े से पानी में भिगो के रख दिया था। इमली अच्छे से फूल चुके हैं। इस तरीके से इमली के पानी तैयार कर लेंगे और एक छन्नी से छान के डालेंगे, जिसमें इसके जो बीज है और ये छोटे-छोटे बीज के साथ जो छिलके के टुकड़े हैं वो ना जा सके। अच्छे से छान के इस तरीके से इसका बस प्यूरी हमें ले लेना है। तो ये देखिए, जो छोटे-मोटे टुकड़े हैं इस तरीके से छन्नी में अच्छे से छान चुके हैं। फिर से एक बार मिला दिया है। अब इसमें गुड़ का एक छोटा सा टुकड़ा डालेंगे जिससे कलर और बेहतरीन आएंगे। अब जो फाइन पाउडर बना लिया था, जो रोस्ट किया हुआ मसाला के, वो पाउडर अब इस टाइम डाल दिया है। और एक चम्मच जितना पाउडर हम वहाँ से बचा के रखे हैं। एक चम्मच जितना कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालेंगे, बहुत ही खूबसूरत कलर के लिए। यहाँ पे कोई भी हम आर्टिफिशियल कलर यूज़ नहीं करेंगे। आप अगर पसंद करते हो तो थोड़ा सा ऑरेंज रेड फूड कलर डाल सकते हो। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें थिकनेस चाहिए, क्योंकि ये चटनी जब थोड़े से और ठंडे होंगे थोड़े से गाढ़ेपन में और आ जाएंगे। तो ये देखिए, हमारी मीठी चटनी बनके तैयार है और ये खाने में बिल्कुल ही मार्केट जैसा है। तो चलिए हरी चटनी बनाएंगे। इसके लिए धनिया के पत्ते लिया है, आठ से दस लहसुन के कलियाँ, छोटा सा अदरक के टुकड़ा डाला, आधा नींबू के रस निचोड़ के डाल दिया है, थोड़ा सा काली नमक, दो हरी मिर्च, एक चम्मच चाट मसाला या फिर आमचूर मसाला डाल सकते हो।
तो इसमें हमने पानी बिल्कुल नहीं डाला है और अच्छा सा एक फ़ाइन चटनी हमने बना के तैयार कर लिया है। बिल्कुल ठंडा दही जिसे मिक्सर जार में डाल के हमने थोड़ा सा मिक्सर जार में चला लिया है, जिससे बिल्कुल टेक्सचर फाइन आ सके। अब ये देखिए, ये जो बड़ा है वो पानी को अच्छे से सोख चुके हैं और अंदर एकदम पानी के स्वाद जा चुके हैं। अब इस पानी में से एक एक बड़ा को निकालेंगे और दही के अंदर ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, दही जितना आप गाढ़ा पतला पसंद करते हो उस हिसाब से आप दही डाल लीजिए। तो ऊपर से थोड़ा सा और हम दही ऐड करेंगे जिससे कि ये बड़ा अच्छे से डूब सके। स्पून से इस तरीके से ऊपर में भी थोड़ा सा दही दे देंगे। इस तरीके से दही के अंदर डाल के भी कम से कम 10 से 15 मिनट हमें छोड़ना होगा, जिससे कि दही की जो टेस्ट है वो अंदर जा सके। क्योंकि पानी में भीगा हुआ था, अच्छे से पानी अंदर जा चुके हैं, तो दही के जो स्वाद है उसे जाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेंगे। तो मैंने 10 से 15 मिनट फ्रिज में रख दिया था। अब बिल्कुल ठंडा है। अब बिल्कुल हम गार्निश करने के लिए आ चुके हैं। एक प्लेट में एक एक करके पीस सजा लेंगे। तो मैंने यहाँ पे पाँच पीस यहाँ पे रख लिया है। थोड़ा सा दही ऊपर से भी डाल देंगे। गार्निश करने के लिए सबसे पहले डालेंगे हरी चटनी। अब जो मीठी चटनी हमने बना लिया है उस मीठी चटनी को डालेंगे। सफ़ेद के ऊपर जैसे ही ग्रीन कलर और ये जो रेड कलर आ जाते हैं, तुरंत देखते ही मुंह में पानी आने लगे हैं। दही के ऊपर से भी इस तरीके से हल्का हल्का ड्रॉप करके गिराएंगे ना, जिससे एकदम लुक मार्केट जैसा ही आ सके। थोड़ा सा ग्रीन चटनी ऊपर से और डाल देंगे। अब यहाँ पे कश्मीरी रेड चिली पाउडर हल्का सा एक चुटकी भर छिड़क दिया है। जो रोस्ट किया हुआ मसाला एक चम्मच बचा के रखा था वो मसाला भी ऊपर से डाला है। और एक चुटकी भर हम यहाँ पे काली नमक डालेंगे। थोड़ा सा धनिया के पत्ते भी इस तरीके से तोड़ के डाल दिया है। अब यहाँ पे हम थोड़े से भुजिया डाल देंगे। बस इस तरीके से गार्निश हो जाए और प्लेट रहे सामने तो किसी को भी खाने का मन करेंगे। इस तरीके से आप खुद बनाइए अपने फैमिली के लिए या फिर कोई गेस्ट आए उनके लिए बनाइए। ये दही वड़ा का स्वाद भूल ही नहीं पाएंगे और बार-बार आपके हाथों से ही दही वड़ा खाने का डिमांड करेंगे सब लोग। बिल्कुल मार्केट जैसा सॉफ्ट एंड फ्लफी बना है ये दही वड़ा। तो लीजिए आज के हमारे दही वड़ा की रेसिपी बनके बिल्कुल रेडी है। मैं आशा करती हूँ आज के दही वड़ा आपको बहुत पसंद आए होंगे। रोज़ाना हेल्दी टेस्टी यूनिक रेसिपीज़ देखने के लिए Love kitchen चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली रेसिपी में। Tata bye bye, take care.